Hello friends, UK knitting में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Gents half sweater, full sweater, jacket, ladies sweater, cardigan, koti, long sweater, jacket, girls sweater, girls top, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, कैप, ब्लैंकेट आदि में बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने टेन के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने फोर फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट कर लेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना न भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, पहला फंदा उतार लेंगे। नेक्स्ट फंदा हमने सीधा बुन लेना है इस तरीके से। अब देखिए नेक्स्ट हमारा दस फंदों में पैटर्न आएगा। तो देखिए यहाँ पे हमने स्टार्टिंग में देखिए ये दो फंदे ट्विस्ट करके बुनने हैं। तो देखिए सेकंड नंबर का फंदा आगे लाएंगे, आगे का फंदा पीछे ले जाएंगे। इस तरीके से इन दो फंदों को ट्विस्ट करके बुनेंगे। ये देखिए दो फंदे हमने ट्विस्ट करके बुन दिए। अब देखिए नेक्स्ट हमने छह फंदे सीधे बुनने, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः फंदे सीधे बुने, फिर नेक्स्ट दो फंदे ट्विस्ट करके बुनेंगे। तो देखिए सेकंड नंबर का फंदा आगे लाएंगे, आगे का फंदा पीछे ले जाएंगे इस तरीके से। अब इन दोनों फंदों को भी एक एक करके सीधा बुन लेंगे। तो देखिए स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़ के देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक कि हमारे दस फंदे हैं। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। इन्हीं दस फंदों का प्रोसेस हमने आगे रिपीट करना है। तो देखिए सेकंड नंबर का फंदा आगे लाएंगे, आगे का फंदा पीछे ले जाएंगे इस तरीके से। अब देखिए इन दो फंदों को एक एक करके सीधा बुन लेंगे। अब नेक्स्ट हमने छह फंदे सीधे बुनने, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः फंदे सीधे। छः फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए इन दो फंदों को हम ट्विस्ट करके बुनेंगे। तो देखिए सेकंड नंबर का फंदा आगे लाएँगे, आगे का फंदा पीछे ले जाएँगे इस तरीके से, देखिए। फिर इन दोनों फंदों को एक एक करके सीधा बुन लेंगे। फिर लास्ट के दो फंदे सीधे आ जाएँगे। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। हमारे प्रोजेक्ट के हिसाब से हमारे फर्स्ट रो में जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। अब देखिए बैक साइड से सेकंड रो, अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, नेक्स्ट फंदा उल्टा बुन लेंगे। अब देखिए नेक्स्ट फंदे को हमने डबल रोल करके बुन लेना है। तो देखिए इस तरीके से। फिर देखिए नेक्स्ट, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, आठ फंदे हमने उल्टे बुन लेने। आठ फंदे उल्टे बुनने के बाद देखिए जो नौवें नंबर का फंदा आएगा इसको हम डबल रोल करके बुन लेंगे इस तरीके से। देखिए अब नेक्स्ट हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। अब देखिए जो नेक्स्ट फंदा है इसको हम डबल रोल करके बुन लेंगे। फिर हम आठ फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और आठ। अब देखिए जो नौवें नंबर का फंदा है इसको हम डबल रोल करके बुनेंगे इस तरीके से। फिर लास्ट के दो फंदे उल्टे आ जाएँगे। तो देखिए बैक साइड से हमारे पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो, पहला फंदा उतारेंगे, नेक्स्ट फंदा सीधा। अब देखिए ये जो पहले नंबर का डबल रोल वाला फंदा है ये पीछे जाएगा, पीछे के दो फंदे आगे आएँगे। तो देखिए बैक साइड की तरफ से इन दोनों फंदों को राइट नीडल में उठा लेंगे। आगे का फंदा ऐसे सिलाई से उतारेंगे और इस फंदे को लेफ्ट नीडल में उठाएँगे। इस तरीके से हमने इन तीन फंदों को ट्विस्ट करके एक एक करके सीधा बुन लेना है। एक, दो, तीन, ये देखिए। फिर नेक्स्ट देखिए, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे सीधे। चार फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए जो तीसरे नंबर का फंदा है जिसको हमने डबल रोल करके बुना है, इसको आगे लाएँगे, आगे के दो फंदे पीछे। तो देखिए इस फंदे को ऐसे उठाएँगे राइट निडल में तीसरे नंबर के फंदे को, आगे के दो फंदे स्लिप करके बैक साइड से इनको लेफ्ट निडल में उठाएँगे। अब देखिए इस फंदे को ऐसे आगे लाएँगे तीसरे नंबर के फंदे को, इसको भी सीधा बुनेंगे, फिर नेक्स्ट दो फंदे सीधे आ जाएँगे। ये देखिए स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़ के इन्हीं दस फंदों का प्रोसेस आगे रिपीट होगा। तो देखिए आगे का फंदा पीछे जाएगा, पीछे के दो फंदे आगे। तो बैक साइड की तरफ से पीछे के दो फंदे राइट नीडल में उठाएँगे, आगे का डबल रोल वाला फंदा ऐसे सिंगल करके इसको लेफ्ट नीडल में उठाएँगे, फिर इन तीनों फंदों को एक एक करके सीधा बुनेंगे। फिर नेक्स्ट चार फंदे सीधे आएँगे, एक, दो, तीन, चार। फिर देखिए तीसरे नंबर का फंदा आगे लाएँगे, आगे के दो फंदे पीछे ले जाएँगे इस तरीके से देखिए। फिर इन तीनों फंदों को एक एक करके सीधा बुनेंगे, लास्ट के दो फंदे सीधे आ जाएँगे। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। ये देखिए बैक साइड से फोर्थ रो। अब फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, नेक्स्ट फंदा उल्टा बुनेंगे। अब देखिए जो नेक्स्ट फंदा है इसको हमने डबल रोल करके बुन लेना है। फिर आठ फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। अब देखिए जो नौवें नंबर का फंदा आएगा इसको हम डबल रोल करके बुन लेंगे। अब इन्हीं दस फंदों का प्रोसेस आगे रिपीट होगा। अब देखिए नेक्स्ट फंदे को हम डबल रोल करके बुनेंगे, फिर आठ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। फिर नेक्स्ट फंदा हमने डबल रोल करके बुन लेना है इस तरीके से। फिर लास्ट के दो फंदे उल्टे आ जाएँगे। तो देखिए ये बैक साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फिफ्थ रो।
अब फिफ्थ रो में देखिए, पहला फंदा उतारेंगे, नेक्स्ट फंदा सीधा। अब देखिए आगे का फंदा जो डबल रोल वाला है ये पीछे जाएगा और पीछे के तीन फंदे आगे। तो देखिए बैक साइड की तरफ से पीछे के तीन फंदों को हम लेफ्ट राइट नीडल में उठाएंगे, आगे का फंदा स्लिप करेंगे, इसको लेफ्ट नीडल में उठाएंगे। इस तरीके से इन चारों फंदों को हम ट्विस्ट करेंगे और एक एक करके सीधा बुन लेंगे। ये देखिए अब नेक्स्ट हमने दो फंदे सीधे बुन लेने। फिर देखिए नेक्स्ट आगे के तीन फंदे पीछे और पीछे का देखिए डबल रोल वाला फंदा आगे आएगा, तो इसको उठाएंगे, डबल रोल वाले फंदे को राइट नीडल में, आगे के तीन फंदे स्लिप करेंगे, बैक साइड की तरफ से इसको इन तीनों फंदों को लेफ्ट नीडल में उठाएंगे। इस तरीके से हमने इन फंदों को ट्विस्ट करके एक एक करके सीधा बुन लेना है। ये देखिए इन्हीं दस फंदों का प्रोसेस आगे रिपीट होगा। तो देखिए आगे का फंदा पीछे जाएगा और पीछे के तीन फंदे आगे, तो बैक साइड की तरफ से राइट नीडल में तीन फंदे उठाएंगे, आगे का फंदा स्लिप करेंगे और इसको आगे की साइड से लेफ्ट नीडल में उठा लेंगे। अब इन चारों फंदों को एक एक करके सीधा बुनेंगे। फिर दो फंदे सीधे, फिर नेक्स्ट आगे के तीन फंदे पीछे जाएंगे और पीछे का चौथे नंबर का फंदा जो डबल रोल वाला है इसको आगे लाएंगे। बैक साइड की तरफ से इन तीन फंदों को लेफ्ट नीडल में उठाएंगे और पीछे का फंदा जिसको आगे लाए इसको राइट नीडल में उठाना है और फिर इनको एक एक करके सीधा बुन लेना है। फिर लास्ट के दो फंदे सीधे आ जाएंगे। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई, बैक साइड से सिक्स रो। अब सिक्स रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे और बैक साइड से हमने सिक्स रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है।
ये देखिए बैक साइड से हमारी पैटर्न की सिक्स रो कंप्लीट हो गई। सिक्स रो को हमने उल्टा बुनते हुए कंप्लीट किया। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। ये वाला पैटर्न हमारा इन दो सीधे फंदों के ऊपर शिफ्ट हो जाएगा। और देखिए इन दो सीधे फंदों का पैटर्न हमारा ये पैटर्न वाले फंदों के ऊपर शिफ्ट हो जाएगा। तो देखिए रिपीट एंड शिफ्ट की एक रो, पहला फंदा उतार लेंगे। अब देखिए नेक्स्ट, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे, चार फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए नेक्स्ट हमारा पैटर्न आएगा। तो देखिए पीछे का फंदा आगे, आगे का फंदा पीछे। तो देखिए सेकंड नंबर वाला फंदा आगे लाएंगे, आगे का फंदा पीछे ले जाएंगे। इस तरीके से इन दोनों फंदों को ट्विस्ट करके एक एक करके सीधा बुन लेंगे। तो देखिए ये हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होने लग गया। अब देखिए आगे का फंदा पीछे जाएगा, पीछे का फंदा आगे। तो बैक साइड की तरफ से सेकंड वाला फंदा आगे लाएंगे, आगे का फंदा पीछे ले जाएंगे। अब इन दोनों फंदों को भी ट्विस्ट करके एक एक करके सीधा बुनेंगे। ये देखिए ये हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होना स्टार्ट हो गया। अब देखिए नेक्स्ट, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे सीधे, छः फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए यहाँ पे दो फंदे हमें ट्विस्ट करने हैं। तो देखिए सेकंड नंबर वाला फंदा पहले बुनेंगे, फिर हमने फर्स्ट नंबर वाला फंदा बुन लेना है इस तरीके से यहाँ पे। फिर नेक्स्ट देखिए सेकंड वाला फंदा पहले बुनना है तो इसको आगे लाएंगे, आगे का फंदा पीछे ले जाएंगे इस तरीके से। इन फंदों को हमने ट्विस्ट करके एक एक करके सीधा बुन लिया। अब फिर लास्ट में देखिए एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे, फिर लास्ट का फंदा भी सीधा आ जाएगा। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। सेवन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट हो रहा था। अब हमने अपने पैटर्न को ऐसे ही रिपीट एंड शिफ्ट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए, बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.